बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today's topic of discussion is send up revision of behaviour science. तो आज की इस वीडियो के अंदर बिहेवियर साइंस के पास्ट पेपर और कुछ सेंड अप पेपर को रिवाइज करने वाले हैं, ठीक है। एस सी क्यूज पोर्शन को स्टार्ट करने वाले हैं। तो आपने वीडियो को अभी से लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, ओके। तो बिहेवियर साइंस के पास्ट पेपर को, यानी ये यूएचएस का पेपर है, इसको स्टडी करना शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, what is informational care and how will you give informational care to a patient with a newly diagnosed tuberculosis। कि आप इंफॉर्मेशनल केयर को डिफाइन करो, फिर आप किस तरह से इंफॉर्मेशनल केयर प्रोवाइड करोगे और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का आंसर ज़रूर देना पड़ता है। यानी पेशेंट ने सवाल पूछना है, आपने उसका जवाब देना है। आपको पता है कि तो बीएस में से बीएस के पांच सेक्शन होते हैं, section A, section B, C, D, E. Her section में से एक एस ए क्यू ज़रूर आता है। जिस तरह अगर आप यहाँ कर देखोगे, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो इंफॉर्मेशनल केयर से लिया गया है और इंफॉर्मेशनल केयर सेक्शन ए में आता है, ठीक है। मैं इस पेपर की बात कर रहा हूँ, I think ये फोकस नहीं हो पा रहा। ओके, जो क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू में कहा गया कि patient has been advised by the doctor to quit quit smoking है सिंस ही डेवलप सीओपीडी है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है, आ, वैसे ये वाला क्वेश्चन भी सेक्शन ए से लिया गया है, integrated model of health care है। जो थर्ड वाला क्वेश्चन है ये सेक्शन सी से डिराइव्ड है। जो फोर्थ वाला क्वेश्चन है ये सेक्शन ई से डिराइव्ड है और फिफ्थ वाला क्वेश्चन है ये सेक्शन, सेक्शन I think ये बी से डिराइव्ड है। वैसे पांच सेक्शन होते हैं A B C D E, लेकिन सेक्शन डी में से सवाल बहुत कम आता है। सेक्शन बी से भी वैसे कभी कभार आ जाता है, लेकिन सेक्शन ए, सेक्शन सी और सेक्शन ई ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, जो पहला क्वेश्चन क्या पूछा था इन्होंने, इंफॉर्मेशनल केयर की डेफिनेशन पूछी थी और फिर ये कहा था कि इंफॉर्मेशनल केयर को आपने किस तरह से प्रोवाइड करना है, क्या एसेंशियल स्टेप्स होते हैं और क्या क्या या किन सात सवालों के जवाब देने होंगे आपको। ओके, इंफॉर्मेशनल केयर में तो सात इसेंशियल्स होते हैं और साथ ही इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। तो इन्फॉर्मेशनल केयर वाला टॉपिक यहाँ से पहले निकाल लेते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशनल केयर वाला टॉपिक है। इन्फॉर्मेशनल केयर के अंदर आप पेशेंट को इन्फॉर्मेशन दोगे रिगार्डिंग the disease, drugs और डॉक्टर, थ्री डी की इन्फॉर्मेशन दोगे using the principle of communication. Okay, ठीक है, तो इसको बोलते हैं इंफॉर्मेशनल केयर। ड्रग्स, डॉक्टर और डिजीज़ की पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन दे देना by using principle of communication to the patient is called informational care. अब इंफॉर्मेशनल केयर देने के बाद जो पेशेंट की नॉलेज है उसके गैप अच्छी तरह फिल हो सकेगा, यानी पेशेंट को थोड़ा बहुत पता चल सकेगा कि उसको क्या बीमारी है और कौन कौन सी ड्रग्स यूज़ करना, करना चाहिए उसको। ओके, अब इसके सेवन एसेंशियल्स क्या होते हैं, यानी आपने इंफॉर्मेशनल केयर को किस तरह से डिलीवर करना होता है। ओके, तो सबसे पहले आपने इंफॉर्मेशनल केयर के अंदर जो लैंग्वेज रखनी है वो लैंग्वेज रखनी है जिसको पेशेंट सही तरह समझ सकता है। Non technical, non medical language में आपने बात करनी है। मेडिकल टर्मिनोलॉजी को थोड़ा सा अवॉइड कर देना, लेकिन आप उस लैंग्वेज में आप बात स्टार्ट करना जो कि पेशेंट अंडरस्टैंड कर सके। लेकिन इससे पहले आपने क्या करना है, इससे पहले यहाँ पे लिखा है कि एक प्रॉपर टाइम बनाना, ठीक है। ओके, प्रॉपर टाइम को ऑर्गेनाइज करवाना है फॉर कंसल्टेशन पर्पज़, ठीक हो गया। फिर इसके बाद यहाँ पे लिखा है कि लैंग्वेज काफ़ी ज़्यादा इजी होनी चाहिए। स्टार्ट आपने इस तरह से करना है कि पेशेंट की अपनी नॉलेज क्या है, अंडरस्टैंडिंग क्या है और एक्सपेक्टेशन क्या है इस डिजीज़ के बारे में, ठीक हो गया। फॉर एग्जांपल आपने ये कहना है कि आप अपनी बीमारी के बारे में क्या जानना चाहते हो, ठीक है। फिर उस बीमारी से रिलेटेड जो तमाम मिथ्स होती है, मिसकंसेप्शंस होती है, जो पेशेंट बताता है अपनी बीमारी के बारे में या एक्सपेक्टेशंस होती है, वो इनको क्लैरिफाई करता है और इनको रिप्लेस कर देगा एविडेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन से। जो इन्फॉर्मेशन को डिलीवर करना है इंफॉर्मेशनल केयर के अंदर, वो प्रोफेशनल मैनर के अंदर डिलीवर करना है, ओके। और जो हर चीज़ पेश करनी है वो एविडेंस बेस्ड हो, ठीक हो गया। अपनी तरफ से कोई फर्जी चीज़ नहीं पेश करना। और इनको कंपैशन के साथ, जिसको हमदर्दी बोलते हैं, ओके, एम्पैथी है कि मैं आपका दर्द समझ सकता हूँ, सेंसिटिविटी के साथ हमने इसको रिप्रेजेंट करना है, ओके। डिजीज़ और ट्रीटमेंट, इसके दोनों एस्पेक्ट को आ, बताना है, ठीक है, नेगेटिव भी और पॉजिटिव भी। फॉर एग्जांपल इस डिजीज़ का हमारी बॉडी के ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, पॉजिटिव क्या होगा, ट्रीटमेंट किया तो ट्रीटमेंट का क्या पॉजिटिव इंपैक्ट क्या होगा, ट्रीटमेंट का क्या नेगेटिव इफेक्ट आ सकता है, साइड इफेक्ट क्या क्या आ सकती है। लेकिन इन्फॉर्मेशन ओवरलोड को मिनिमाइज करना है, क्योंकि इतना ज़्यादा ना बता देना कि पेशेंट को समझ ही कुछ ना आए और अच्छी चीज़ें या अहम बातें वो भूल जाए और गैर ज़रूरी बातें को वो याद रखे। कभी कभार पेशेंट को कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि डॉक्टर क्या कह रहा है, तो डॉक्टर सिंपल फिगर्स, डायग्राम्स या स्केचेस को भी यूज़ कर सकता है, जिसकी वजह से पेशेंट की अंडरस्टैंडिंग को वो इन्हांस कर सकता होता है, ओके, ठीक हो गया। और फिर लास्ट में आपने इन्फॉर्मेशनल केयर के सेशन को एंड करना है, ठीक है। यानी आपने तीन चीज़ों का बताया, डॉक्टर का अपने बारे में कि जो इंट्रोडक्शन बता रहा होता है, ठीक है, या दूसरे डॉक्टर का भी हवाला दे सकते हैं, ओके, ड्रग्स का बताएगा, ओके, और डिजीज़ के बारे में उसको क्या बीमारी होती है। और फाइनली लास्ट में वो पेशेंट से पूछता है कि आप बताओ कि आपको क्या थ्री डी के बारे में क्या समझ आई है, ड्रग्स, डिजीज़ और डॉक्टर के बारे में क्या बात समझ आई है। तो लास्ट में आपने समराइज़ करना होता है, यानी पेशेंट को कहना होता है कि आप बताओ कि आपको क्या समझ आया। तो ये सेवन एसेंशियल्स थे। अब ये तो थे, ये हमने जो करने हैं। अब जो पेशेंट है जो सवाल पूछ सकता है और हमने इसका क्या जवाब देना है। फॉर एग्जांपल पेशेंट सबसे पहले आपसे पूछेगा कि मेरे साथ क्या हुआ है, what is wrong with me, मेरे साथ असल में हुआ क्या है, तो असल में वो डायग्नोसिस का पूछना चाह रहा है। फिर इसके बाद पूछेगा कि मुझे ये बीमारी कैसे हो गई, तो वो एटियोलॉजी का पूछ रहा है। फिर वो पूछेगा कि क्या मुझे जो मसला या प्रॉब्लम थी उसका कोई इफेक्टिव ट्रीटमेंट है, अगर कोई ट्रीटमेंट है तो क्या वो सेफ होगा, क्या उस ट्रीटमेंट के कोई नेगेटिव या सीरियस साइड इफेक्ट या डेंजरस साइड इफेक्ट तो नहीं होंगे, यानी वो मैनेजमेंट के बारे में पूछ रहा है। फिर वो ये कहेगा कि मैं कब तक सेहत याब हो जाऊँगा, प्रोग्नोसिस का पूछ रहा है, क्या कोई परहेज तो नहीं है, रिस्ट्रिक्शन का पूछ रहा है। फिर पेशेंट ये पूछेगा कि क्या ये मेरी बीमारी किसी और दूसरे इंडिविजुअल को लग सकती है, क्या मेरे बच्चों को लग सकती है, ट्रांसमिशन का पूछ रहा है। क्या फिर वो लास्ट में पूछेगा क्या ये मेरी बीमारी या जो ट्रीटमेंट है मेरी लाइफ स्टाइल या जो मेरी रूटीन होती है रोज़ाना की उसके ऊपर किस तरह से अफेक्ट करेगा, किस तरह से इन्फ्लुएंस करेगा।
क्या मैं काम पे जा सकता हूँ या क्या मेरी नॉर्मल रूटीन की लाइफ है, स्लीप, एपिटाइट के ऊपर कोई फ़र्क पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें सेवन क्वेश्चंस होती है। डायग्नोसिस है, एटियोलॉजी है, मैनेजमेंट है, प्रोग्नोसिस होती है, रिस्ट्रिक्शंस होती है, ट्रांसमिशंस होती है and continuation of to work and rest है, ठीक है, ये सब चीज़ें आ सकती है। तो इन सात क्वेश्चंस का पेशेंट ने आंसर देना होता है इंफॉर्मेशनल केयर के सेशन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है। अब क्वेश्चन नंबर टू के अंदर integrated model of health care के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। तो integrated model of health care ये भी पहले चैप्टर में आ जाता है, ठीक है। अब आपको पता है कि तीन टाइप के मॉडल्स होती है। एक होता है बायोसाइकोसोशल मॉडल, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बायोसाइकोसोशल मॉडल होता है। दूसरे नंबर पर इंटीग्रेटेड मॉडल लिखा हुआ है और चौथा जो है वो है हेल्थ केयर मॉडल है, ठीक है, health sorry public health care model है, ओके। तो बायोसाइकोसोशल मॉडल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर है integrated health care model. Integrated health care model के अंदर जो यानी जो इंटीग्रेटेड मॉडल है ये बायोसाइकोसोशल मॉडल से ज़्यादा एडवांस होता है। इस मॉडल के अंदर डायनामिक फंक्शनल लिंक होता है पांच डोमेन्स के दरमियान, यानी जो एक ह्यूमन बींग्स की पांच डोमेन होती है, like biological domain, cognitive domain, okay, behavioural domain, socio cultural and environmental. तो इन पांच डोमेन्स का फंक्शनल लिंक होता है, ठीक है। यानी ये मॉडल कहता क्या है, ये मॉडल ये कहता है कि जो हेल्थ होती है वो एक, एक इन पांच डोमेन में इक्विलिब्रियम के दरमियान रहती है, ओके। यानी हेल्थ एक इक्विलिब्रियम का एक स्टेट होती है इन पांच डोमेन्स के दरमियान, यानी ये पांच डोमेन अगर ठीक होगी तो बंदा सेहतयाब होगा। वो पांच डोमेन कौन कौन सी है, बायोलॉजिकल है, अगर आप यहाँ से देखो बायोलॉजिकल है, कॉग्निटिव है, ठीक है, यानी दो बी है, एक सी आ जाएगा, ओके, और एक एस सी आ जाएगा। तो biological, behaviour, environmental, socio cultural and cognitive है। इन पांच डोमेन्स के दरमियान जो इक्विलिब्रियम होती है वही मेंटेन करता है कि इस बंदे की हेल्थ कैसी होगी, ओके। फिर इंटीग्रेटेड हेल्थ केयर मॉडल है, इसके बारे में और क्या पूछा इन्होंने, okay. Integrated health care model, what is integrated health care model and how will you clinically apply, तो क्लिनिकल एप्लीकेशन पूछता है, लेकिन इससे रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस भी है, लाइक होम्योस्टेसिस है, एलोस्टेसिस है और डिस्ट्रेस होती है। होम्योस्टेसिस हमारी बॉडी की वो टेंडेंसी है जिसके अंदर वो हमारी बॉडी इंटरनल इन्वायरमेंट को मेंटेन करती है with respect to the changes in external environment, यानी एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के हिसाब से जो इंटरनल इन्वायरमेंट में चेंजेस आती है तो उसको बोलते हैं होम्योस्टेसिस। जिस तरह यहाँ पे पढ़ सकते हैं, the reactive state that ensure harmony within the body system through adaptive negative feedback loops. It also uses reactive behavioural adjustment, यानी ये रिएक्टिव होती है। एलोस्टेसिस के अंदर हम अडाप्टिव मैकेनिज्म कर लेते हैं, पहले से ही अडाप्ट कर लेते हैं, यानी कोई एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में चेंज को पहले से प्रीडिक्ट कर लेते हैं और उस एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में चेंज होने से पहले ही हम अपने ही रिस्पॉन्स को आल्टर कर लेते हैं, ओके। ये जो अडाप्टेशन होती है क्रिएटिव होती है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ये दिया हुआ है कि हॉट समर डे के ऊपर अगर कोई बंदा काम करता है तो फिर हॉट समर डे के ऊपर आपको पता है गर्मियों में पसीना इतना ज़्यादा आता है तो वो फ्लूइड और साल्ट के इंटेक को बढ़ा देगा क्योंकि पानी की कमी हो गई थी।
ज़्यादा स्वेटिंग की वजह से। लेकिन एलोस्टेसिस किस तरह से हो सकती है, वो बंदा अपने आप अपने काम को इस तरह से ऑर्गेनाइज करे कि वो गर्म मौसम होने से पहले ही अपने सारे काम को निपटा दे या उस वक्त काम करे जब गर्मी रिलेटिवली कम हो। इसकी वजह से उसको एक्स्ट्रा साल्ट और एक्स्ट्रा फ्लूइड की इंटेक कम से कम करनी पड़ेगी। ओके, ठीक है। <clears throat> तो ये एलोस्टेसिस और होम्योस्टेसिस का डिफरेंस आ जाएगा। एक और डेफिनेशन भी आती है, वह है you stress. Okay, तो you stress क्या होता है? ऑप्टिमम डिग्री ऑफ स्ट्रेस होता है। The optimum degree of stress is called eustress, जो किसी भी हमारी नॉर्मल फिजियोलॉजी को मेंटेन करने के लिए इस्तेमाल होता है। I think सही तरह फोकस नहीं हो पा रहा। और जो डिस्ट्रेस एक वो कंडीशन है जिसके अंदर होम्योस्टैटिक और एलोस्टैटिक मैकेनिज्म और पांच डोमेन्स लिखी हुई है, biological, behaviour, cognitive, environmental and socio cultural domain, वो चैलेंज हो जाती है बाय एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक फैक्टर है। क्लिनिकल एप्लीकेशन के बारे में पूछा जा रहा है। इसकी क्लिनिकल एप्लीकेशन है separation of disease from sickness, distress and stress. जो तमाम पेशेंट जिनके अंदर साइन सिम्टम आते हैं और वो हॉस्पिटल के अंदर आ जाते हैं, लेकिन वो डिजीज़ से सफ़र नहीं कर पा रही होती, बल्कि वो डिजीज़ से पहले वाली जो कंडीशंस होती है लाइक सिकनेस है, डिस्ट्रेस है, सिक रोल है, इलनेस है और डिजीज़ है, इनसे वो अफेक्टेड होते हैं। यानी अगर हमारे किसी डोमेन के अंदर फॉर एग्जांपल इन्वायरमेंटल डोमेन है, बिहेवियरल डोमेन है, कॉग्निटिव डोमेन है, सोशल डोमेन है, बायोलॉजिकल डोमेन है, उसके अंदर कोई डिस्टर्बेंस आ जाती है तो बॉडी उनको उनके अगेंस्ट रिस्पॉन्स करना शुरू कर देती है थ्रू अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस। उस अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस को सिम्टम बोलते हैं। यानी जो सिम्टम होती है वो अडाप्टिव मैकेनिज्म को एक्टिवेट कर देते हैं। अडाप्टिव मैकेनिज्म में होम्योस्टेसिस और एलोस्टेसिस आ जाएगा जो हमारी बॉडी के फंक्शंस को वापस रिस्टोर कर लेगा। इन शॉर्ट जो क्या यहाँ पे कहने का मतलब है कि जो तमाम अगर हंड्रेड परसेंट इंडिविजुअल हॉस्पिटल में आते हैं तो फिर सारे के सारे पेशेंट नहीं होते, बल्कि उनमें सिम्टम थोड़े से डिस्टर्बिंग होते हैं तो वो पेशेंट्स नहीं होते, ठीक है। उनमें जो सिम्टम होते हैं वो डिस्ट्रेस की फॉर्म में हो सकते हैं, सिकनेस के फॉर्म में हो सकते हैं, सिक रोल की फॉर्म में हो सकते हैं, इलनेस की फॉर्म में हो सकते हैं या डिजीज़ की फॉर्म में हो सकते हैं। डिस्ट्रेस की वो कंडीशन है जिसके अंदर होम्योस्टैटिक और एलोस्टैटिक मैकेनिज्म क्या होना शुरू हो जाती है, स्ट्रेस को फेस करना शुरू कर देते हैं, तो ये टेम्परेरी अल्टरेशन होती है। ओके, जो सिकनेस होती है, सिकनेस जो डिस्ट्रेस होती है वो सिकनेस बन जाती है, लेकिन जब बंदे को ऐसा फील होता है कि वो बीमार है या उसको वॉमिटिंग आ रही है तो उसको हम सिकनेस कह देंगे। सिक रोल ये वो कंडीशन है जिसमें इंडिविजुअल जानबूझ के अपने आप को कहता है कि मैं मरीज़ हूँ, मैं बीमार हूँ, मैं अपने काम सर अंजाम नहीं दे सकता, मैं ड्यूटी पे नहीं आ सकता। तो यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है मेलिंगरिंग है। ओके, ठीक है, तो ये इलनेस, डिजीज़, ये सारी हेडिंग्स हैं, इन ये सारी आ जाती है separation of disease from sickness, distress and the stress. ठीक हो गया, तो ये क्लिनिकल एप्लीकेशन होती है इंटीग्रेटेड हेल्थ केयर मॉडल की। नेक्स्ट हम चलते हैं, a mother applies a behavioural technique okay on her six year old child who usually, यहाँ पे ये कहना चाह रही है कि कि उसका छः साल का बेटा था एक माँ का, तो वो <laughs> पढ़ता नहीं था कुछ भी, लेकिन उसकी मदर ने क्या किया, उसकी मदर ने ये किया कि जैसे ही वो होमवर्क ख़त्म करता था तो उसकी माँ ने उसको आधे घंटे के लिए टीवी देखने के लिए दिया। अब उस आधे घंटे के टीवी के लिए वो बच्चा रोज़ाना के रोज़ाना होमवर्क करने लग जाता था। तो मदर कौन सी लर्निंग मैकेनिज्म को या लर्निंग थ्योरी को यूज़ कर रही है? तो मदर यूज़ कर रही है अच्छा रिस्पॉन्स को हासिल करने के लिए बिहेवियर को बढ़ा देना, ठीक है, यानी अच्छे स्टिमुलस को या रिवार्ड को हासिल करने के लिए बिहेवियर को बढ़ा देना, तो उसको बोलते हैं पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट। ओके, ठीक है, ओके, तो लर्निंग थ्योरी कौन सी अप्लाई हो रही है? ओपेरेंट कंडीशनिंग लर्निंग थ्योरी है। और कौन सा प्रिंसिपल यूज हो रहा है? वो प्रिंसिपल इस्तेमाल हो रहा है पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट वाला। और ये पूरा स्केच अच्छे तरीके से तैयार कर लेना ओपेरेंट कंडीशनिंग वाला। और एग्जाम में ओपेरेंट और क्लासिकल कंडीशनिंग में फ़र्क आ जाता है। लाइक क्लासिकल कंडीशनिंग में स्टिमुल रिफ्लेक्स पहले देते हैं स्टिमुलस से पहले, जबकि इसमें बाद में देते हैं ओपेरेंट कंडीशनिंग में। इसको पावलोव ने किया था, इसको बी एफ स्किनर ने परफॉर्म किया था, ठीक है। इस केस में एसोसिएशन होती है स्टिमुलस और रिस्पॉन्स की, जबकि ये रीइंफोर्समेंट के ऊपर डिपेंडेंट होता है। इनवॉलेंट्री और ऑटोमेटिक होता है, जबकि ये वॉलेंट्री और इन्वायरमेंट के ऊपर ऑपरेट होता है। ये पैसिव लर्निंग है, ये एक्टिव लर्निंग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, eighteen year old female present in out patient department, OPD में आई है और वो ये कंप्लेन करती है कि वो उसकी ख्वाहिश ये होती है कि काश वो मर्द होती। उसके शॉर्ट हेयर थे और इसकी ड्रेसिंग बिल्कुल मेल्स जैसी थी। ओके, जब उसको एक नज़र में देखा जाए तो इसमें कोई फेमिनिटी नहीं नज़र आती, यानी नुस्वानियत इसमें ज़रा से भी नहीं थी। वो ऐसे सम, ऐसे समझती थी जैसे उसके अंदर एक आ, मर्द की रूह छुपी हुई है, ठीक है, और वो ये विश करती थी कि काश वो मर्द होती। तो वो कौन सी क्लिनिकल कंडीशन या से सफ़र कर रही है या डिफरेंशियल डायग्नोसिस क्या है? तो ये वाला क्वेश्चन सेक्शन ई के अंदर I think है। तो इस टाइप के डिसऑर्डर को बोलते हैं जेंडर जेंडर डिसऑर्डर या जेंडर डिस्फोरिया। ये वाला इसका आंसर है। Okay, gender dysphoria, D S M five और जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर। तो पहले हम थ्योरी को पढ़ लेते हैं। रॉबर्ट स्टोलर के मुताबिक जो जेंडर होता है वो सोशल और सेक्स बायोलॉजिकल दोनों होता है, यानी बायोलॉजिकल सेक्स और जो क्या होता है कि बायोलॉजिकली वो क्या है, यानी इसके क्रोमोसोम एक्स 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 वाई है, और सोशल के अंदर लोग इसको किस तरह से आइडेंटिफाई करते हैं, तो नॉर्मली ये सेम होता है, यानी जो मेल्स होते हैं वो मेल्स की तरह नज़र आते हैं, जो फीमेल होती है वो फीमेल की तरह नज़र आती है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता। ओके, कभी कभार ऐसा इंडिविजुअल जो बायोलॉजिकली मेल है, जिसका बायोलॉजिकल सेक्स मेल है, ठीक है, लेकिन वो ऐसा फील करता है जैसे उसके अंदर एक वुमेन ट्रैप हुई हुई है, या उलट भी हो सकता है जिस तरह इस सिनेरियो के अंदर दिया हुआ था। तो इनको बोलते हैं ट्रांसजेंडर इंडिविजुअल, और इसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस था जेंडर डिस्फोरिया और जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर। यहाँ पर आईसीडी लिखा हुआ है, आईसीडी का मतलब होता है, आईसीडी का क्या मतलब होता है? आईसीडी का मतलब होता है इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिजीज, और जबकि डीएसएम का मतलब होता है diagnostic and statistics manual fifth edition. ठीक हो गया, ओके।
तो जो ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर इंडिविजुअल ये एक्सपीरियंस करते हैं जिसको बोलते हैं gender dysphoria in the DSM fifth edition. Okay, जो इंडिविजुअल होते हैं ट्रांसजेंडर जो बायोलॉजिकली एक सेक्स के होते हैं, यानी मेल हो सकते हैं या फीमेल हो सकते हैं, लेकिन वो ये चाहते हैं कि उनको दूसरे सेक्स से आइडेंटिफाई किया जाए, यानी इनके जो जेंडर आइडेंटिटी वो डिफरेंट होती है, वो ख़राब होती है। बायोलॉजिकल सेक्स तो या तो मेल हो सकता है फीमेल हो सकता है, लेकिन जो मेल वाले होते हैं वो कहते हैं कि उनको फीमेल वाले आ, आ, टाइटल से ही बुलाया जाए, ठीक हो गया। तो इसको बोलते हैं ट्रांसजेंडर। ट्रांसजेंडर को भी तीन कंडीशन के अंदर या तीन कैटेगरी में डिवाइड कर देती है, ट्रांससेक्सुअल, जेंडर क्यूअर और क्रॉस ड्रेसर। ट्रांससेक्सुअल, ट्रांससेक्सुअल में जो इंडिविजुअल होता है वो ये प्रेफर करता है कि उसकी बिल्कुल वैसे ही फिजिक हो, वैसे ही बॉडी हो जैसे ऑपोजिट सेक्स पार्टनर की होती है। फॉर एग्जांपल हाँ, जैसे ये इस सिनेरियो के अंदर लिखा हुआ था कि उसकी ड्रेसिंग बिल्कुल ऐसे ही थी, शॉर्ट हेयर्स थे। जेंडर क्वेयर ये कुछ ऐसे इंडिविजुअल होते हैं जो कहते हैं ना हम मेल है ना फीमेल है। तीसरा क्रॉस ड्रेसर जिसको डुअल ट्रांसवेस्टिज्म बोलते हैं, जो आइडेंटिफाई तो होते हैं बायोलॉजिकल सेक्स से आसानी से, लेकिन वो ये प्रेफर करते हैं दूसरे जेंडर की क्लॉज के अंदर, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ था। यानी जो असल में जो यहाँ पे जो बनती है ना कैटेगरी, वो ट्रांससेक्सुअल भी बन सकती है, क्रॉस ड्रेसर भी बन सकती है, लेकिन इसका डायग्नोसिस होता है जेंडर डिस्फोरिया। बी पार्ट के अंदर इसकी मैनेजमेंट लिखी हुई है और इसकी मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा बोरिंग लिखी हुई है। ओके, तो मोटे मोटी चीज़ें हम इसमें से तैयार कर लेते हैं जो आपने याद करनी है। ओके, तो हेल्थ प्रोफेशनल को क्या करना चाहिए, एम्पैथी से रिएक्ट करना चाहिए कि मैं आपकी इस मसले को समझ सकता हूँ कि आपको किस टाइप की तकलीफ हो रही होगी। तो पहले एम्पैथी से काम लेना है, हमदर्दी से काम चलाना है, कंपैशन करनी है, ओके, मैनेजमेंट करने में, ठीक है। इसके अलावा कंपैशन करनी है, ठीक है। जो इंडिविजुअल इस जेंडर डिसऑर्डर का शिकार है तो वो ये चाहता है कि डॉक्टर इसको गलत तरीके से जज ना करे, तो उसको जजिंग वगैरह ये ना करे, ठीक है, जज ना करे, उसके साथ एम्पैथी से, कंपैशन से पेश आए, ओके। और इस कंपैशन की वजह से या एम्पैथी की वजह से पेशेंट को ये अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि अपने तमाम फेयर को, अपने तमाम प्रॉब्लम को अच्छे तरीके से डिस्कस करे। और हमारा मेन हमारा जो फिजिशियन का जो मेन काम होगा वो यही काम होगा कि जो उसके असल जो फेयर है, प्रॉब्लम है, जिसने उसको फोर्स किया है ऑपोजिट सेक्स पार्टनर के ड्रेसिंग को अडॉप्ट करना, तो वो उसको रिमूव कर सके, ठीक है। तो उसके फेयर को, उसके प्रॉब्लम को, इसके इशू को पहले समझना, ठीक है, फिर इसको रिजॉल्व करा देना, पहले एम्पैथी और कंपैशन को यूज़ करना। अब ये सारा जो इतनी बड़ी थ्योरी लिखी हुई है इसमें काम की बातें यही थी। और यहाँ पे एक और बात भी लिखी हुई है कि इन इश्यूज़ को कॉन्फिडेंशियलिटी के अंदर रखना है, यानी इनकी बातों को लीक आउट नहीं करना, ओके। और अगर आपको डिप्रेसिव या एंजाइटी डिसऑर्डर के साइन सिम्टम देखने को मिल रहे हैं या सुसाइड के भी कोई प्रीवियस कोई चांसेस थे, तो इंडिविजुअल को फ़ौरन ही साइकेट्रिस्ट के पास रेफ़र कर देना है अगर उसको एंजाइटी या डिप्रेशन या सुसाइडल थॉट्स आ रही है जहन के अंदर, ओके। नेक्स्ट है question number five. Question number five के अंदर डॉक्टर और पेशेंट के राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, ये सेक्शन बी के अंदर है, एथिक्स वाले चैप्टर के अंदर है। तो जो डॉक्टर जो डॉक्टर के राइट्स होती है वो पेशेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है या वाइस वर्सा, ओके।
तो ये डॉक्टर के राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी है डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप की। ओके, तो पहला है राइट्स ऑफ पेशेंट के राइट्स क्या होते हैं, हकूक, जबकि रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके फ़राइज़ होते हैं, ठीक है। तो पहला पेशेंट की क्या क्या राइट्स होते हैं। पहला है कि इसको इन्फॉर्म्ड कंसेंट वगैरह यानी सब चीज़ें बताने के बाद कि उसकी इलनेस क्या है, ट्रीटमेंट क्या होगा, अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट क्या होगा, ओपिनियंस क्या है, साइड इफेक्ट क्या है। तो इन्फॉर्म्ड कंसेंट के अंदर हम ब्रेन्स बताते हैं, B R E I N N C, ठीक है। तो ये सब चीज़ें बताने के बाद आप इसे इन्फॉर्म्ड कंसेंट लेनी चाहिए, ये पेशेंट का हक है, यानी इसको सब सब चीज़ें बताने के बाद, ठीक है, फिर ही कंसेंट वगैरह लेनी चाहिए। और पेशेंट के पास ये भी राइट है कि वो किसी भी टाइम को, किसी भी टाइम कंसेंट को विड्रा कर सकता है, या एक्सपेरिमेंटल या रिसर्च ट्रीटमेंट को रिफ्यूज़ कर सकता है, या सेकंड ओपिनियन ऑब्टेन कर सकता है, ठीक है। कॉन्फिडेंशियलिटी उसका हक होता है, ओके। किसी भी टाइम अस्पताल को लीव कर सकता है, लेकिन इन्फेक्शियस डिसऑर्डर के अंदर उसको लीव नहीं करना चाहिए, ओके। उसको केयर और कंसिडरेशन डिग्निटी के साथ उसका ट्रीटमेंट करना चाहिए, ओके। वो डॉक्टर से मेडिकल फाइल रिक्वेस्ट कर सकता है, ओके। और वो लीगल एडवाइस भी ऑब्टेन कर सकता है किसी भी ट्रीटमेंट के दौरान, अपने फ्रेंड्स के साथ कांटेक्ट कर सकता है, ठीक है, ओके। अपने आ, अपने वालिद, अपने जैसे रिश्तेदार वगैरह के साथ स्टे कर सकता है, ठीक है, अपने बच्चों के साथ स्टे कर सकता है, ओके। इसके अलावा अगर वो चाहता है कि वो अपने रिश्तेदारों से ना मिले या वो अकेला टाइम बिताए तो वो नर्सिंग स्टाफ को ये बता सकता है। तो ये इसके राइट्स थे। अब आती है इसके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, जो हमारे राइट्स बन जाएंगे, ठीक है। तो पेशेंट के क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है कि पेशेंट को अपनी पूरी मेडिकल हिस्ट्री का पता होना चाहिए, ओके। ट्रीटमेंट के एडवाइस को कंप्लाई करना चाहिए, यानी कहना क्या करना चाहिए, उसको पूरा ताउन करना चाहिए पूरे ट्रीटमेंट के साथ, ओके। और डॉक्टर को इन्फॉर्म कर देना चाहिए अगर वह किसी दूसरे हेल्थ प्रोफेशनल से दवाइयाँ वगैरह या ट्रीटमेंट ले रहा है, ओके। और उसको ये भी पता होना चाहिए कि उसकी ट्रीटमेंट में कितना खर्चा आ जाएगा और किस तरह से कवर्ड होगा, ओके। और वो डॉक्टर के साथ इस तरह से पेश आए कि दूसरे पेशेंट के राइट्स को डिस्टर्ब ना हो। कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि पेशेंट डॉक्टर को अपने पास बुला बुला के गैर ज़रूरी बात करना शुरू कर देता है और बाकी मरीज़ों के टाइम को खा जाता है, तो ये ऐसा नहीं करना चाहिए। अब राइट्स ऑफ डॉक्टर के, डॉक्टर के क्या राइट्स होते हैं, ठीक है, यानी डॉक्टर के क्या हकूक़ है कि डॉक्टर के पास ये राइट होता है कि किसी भी एक्शन को रिफ्यूज़ कर सकता है। फॉर एग्जांपल अगर किसी ने हिस्ट्री वगैरह का लिया तो वो उसको रिफ्यूज़ कर सकता है, ठीक है। किसी भी प्रोसीजर को या किसी भी चीज़ को जो उसकी एथिक्स के ख़िलाफ़ है, ठीक है, किसी भी एक्शन को, प्रोसीजर को या ट्रीटमेंट को, इंटरवेंशन को जो उसकी एथिक्स के या बिलीफ्स के अगेंस्ट है वो उसको रिफ्यूज़ कर सकता है, ठीक है। और इसके अलावा वो किसी भी स्पेसिफिक इंडिविजुअल के ट्रीटमेंट को इनकार कर सकता है, लेकिन प्रोवाइडेड that, यानी ये होना चाहिए कि जो इंडिविजुअल है उसकी लाइफ का कोई ख़तरा नहीं है, ठीक है। तो ये डॉक्टर की क्या होती है, राइट्स होती है। इसके बाद है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ डॉक्टर है, तो डॉक्टर को एक साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी चाहिए, पेशेंट के डिसीजन को रिस्पेक्ट करना चाहिए, ओके, पेशेंट के इंटरेस्ट का ख्याल रखना चाहिए और इन्फॉर्म्ड कंसेंट लेनी चाहिए। पेशेंट को सब चीज़ें बताने के बाद तब कंसेंट लेनी चाहिए। तो ये तो हो जाएगा responsibilities of doctor. Okay, psychological reactions के सिर्फ हेडिंग तैयार कर लो, लाइक सोशल बॉन्डिंग है, ट्रांसफरेंस है, काउंटर ट्रांसफरेंस है, डिपेंडेंस है, रेजिस्टेंस है और फिजिशियन बर्न आउट है, ओके। ये हैजर्ड्स होते हैं डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप के। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है स्टैंड अप के ऊपर ये सेंडअप का पेपर नहीं था बल्कि यूएचएस का पेपर था। तो अगर आपको यूएचएस के पेपर के ऊपर ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।